मुबाइल पून आज के समय में कैसा डिवाइस हो गया है जिसके बिना हम अपना एक दिन भी नहीं काट सके हैं जिसके बिना एक दिन काटना भी मुश्किल हो जाता है जिसे देखो वही घंटों तक फोन पर लगा रहता है जी हां बात्रूं में बैट कर फोन इस्तमाल करना आपकी सेहत के लिए काफी नुक्सान दायक हो सकता है बात्रूं में फोन का इस्तमाल करने को लीकर एक चोकाने वाला रिसर्च सामने आए Research में दावा क्या गया है कि ये आदत आपको गंभी रूप से बिमार करने के लिए काफी है Health Experts के अनुसार बात्रों में मुबाइल का उप्योग करना आपकी सेहत के लिए खतरनाख हो सकता है ये आदत कई तरह की बिमारियों को नोटा देने के लिए काफी है Health Experts का मानना है कि इससे बवासिर होने की संभावनाए होती है बवासिर एक बिमारी है जिसे पाइल्स के नाम से भी जाना जाता है आपको उतादे कि पाइल्स से पेरित प्रक्ति को बैटने और उठने के दुरान काफी दर्द का सामना करना पड़ता है महीं मल के रास्ते के जरिये कई बार खून भी निकलता है और ये तब होता है जब मलाशे में सूजन होती है पाइल्स मलाशे के बाहर या अंदर दोनों जगे हो सकता है Health Experts का कहना है कि टॉलेट में कई तरह के बैक्तिरिया पाये जाते हैं जब आप बात्रू में फोन का यूज करते हैं तो वहां मौजूद बैक्तिरिया के लिए आपके फोन तक पहुँचना कोई मुश्किल काम नहीं है यह आपके मुबाइल पर बैट जाते हैं और वहीं से ही आपके हातों या कई और तरीकों से आपके शरीर में प्रवेश कर जाते हैं और इसकी वज़े से आप बिमार हो सकते हैं कई लोग ऐसे भी हैं जो टाइलेट में पॉन इस्तिमाल करने के बाद उसके साथ सपाई पर धान नहीं देते और इसे उस पर लगिसे होते पहुते हैं जिससे डाएरिया, यूटी आई और डािजेशन से जुड़ी कई तरह की समस्याएं हो सकती है यहां तक कि इससे पेट के अंदर रूनी हिस्सों और आतों में भी सुजना सकी है जो लोग बात्रूमें फोन का यूज करते हैं उन लोगों को इस आदत को बदलना होगा और बात्रूम जाएं तब फोन को बाहर ही छोड़तर जाना होगा इसे नहीं सिर्फ बवासर का खत्रा कम हो जाएगा बलकि बैक्टीरिया का खत्रा भी कम हो जाएगा इसे बचने के लिए समय समय पर मुबाइल को सेनिटाइज करते रहना चाहिए हेल्थ एक्सपर्ट का कहना है कि वेस्टन डिवाईज वाले टॉयलेट में जाने से सही पोजिशन नहीं बन पाता जिससे पेट साथ नहीं हो पाता और कमरधर की शिकायत भी रहती है इसके लिए इंडियन टॉयलेट्स का इस्तमाल करना चाहिए आपको इस्टोरी कैसी लेगी हमें कमेंट करके जरूर पता है अभी के लिए इतना ही धन्यवाद